पेंशन धारकों के लिए बड़ी खुशखबरी जारी हो चुकी है। जिन पेंशन धारकों को रुकी हुई पेंशन नहीं मिली है तो वह इस वीडियो को ज़रूर वॉच करिएगा। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि सरकार द्वारा केवल तीन महीने की ही पेंशन ट्रांसफ़र की गई है, जबकि पेंशन पाँच से छः महीने की रुकी हुई है। जो बाकी की पेंशन रुकी हुई है वह आपको किस प्रकार से मिलेगी और किन पेंशन धारकों को दी जाएगी, वह हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। आपको क्या करना होगा उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे और कब से आपकी पेंशन आपके बैंक खाते में आ पाएगी उसकी भी तमाम जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने जा रहे हैं, तो आप अंत तक बने रहिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सरकार की तरफ से पेंशन धारकों को केवल तीन महीने की ही पेंशन ट्रांसफ़र की गई है, यानी कि तीन हज़ार रुपये ही पेंशन धारकों के बैंक खाते में आ पाए हैं, जबकि करीब पाँच से छः महीने की पेंशन सरकार द्वारा रोकी गई थी। अब पेंशन धारकों की रुकी हुई पेंशन का जो इंतज़ार है वह भी समाप्त हो चुका है। काफ़ी लंबे समय से पेंशन धारक इंतज़ार कर रहे थे कि हमारी पूरी पेंशन कब आएगी, क्योंकि अब सरकार द्वारा घोषणा भी हो चुकी है और दोस्तों जो इंतज़ार किया जा रहा था वह भी इंतज़ार समाप्त हो चुका है। आपको बताना चाहेंगे कि सरकार की तरफ से रुकी हुई पेंशन जल्द ही बैंक खाते में आने जा रही है, लेकिन उससे पहले पेंशन धारक को कुछ महत्वपूर्ण कार्य करने होंगे, तभी उनको पेंशन मिल पाएगी। अगर पेंशन धारक को एक भी महीने की पेंशन नहीं मिली है, यानी कि पेंशन धारक को तीन तीन हज़ार रुपये मिल चुके हैं, अगर कोई पेंशन धारक ऐसा है जिनको एक भी रुपया नहीं मिला है तो वह भी एक साथ ही अपनी पेंशन को ट्रांस जो रुकी हुई पेंशन है उसको भी एक साथ प्राप्त कर सकते हैं। इनके पाँच से छः महीने की जो भी पेंशन रुकी हुई है उसको एक साथ ही प्राप्त कर सकते हैं। अब पेंशन धारक को क्या करना होगा, चलिए उसके बारे में आपको बता देते हैं।
चाहे आपकी पेंशन divyang pension हो, वृद्धावस्था पेंशन हो या फिर vidhva pension हो, सभी पेंशन धारकों को यह कार्य करना अनिवार्य है। ठीक है दोस्तों, आपको बता दें, सबसे पहले पेंशन धारक को आधार कार्ड का सत्यापन कराना होगा, यानी कि अपनी पेंशन से ई के वाई सी को कराना होगा, तभी वह पेंशन को प्राप्त करवा करवा कर सकेंगे। अगर वह केवाईसी को नहीं करते हैं तो दोस्तों हो सकता है कि उनको अपात्र की श्रेणी में डाल दिया जाए और उनका नाम भी डिलीट कर दिया जाए। तो आपको केवाईसी कराना अनिवार्य है। केवाईसी के बिना किसी भी पेंशन धारक को पेंशन ट्रांसफ़र नहीं की जाएगी। अगर पेंशन धारक का फॉर्म में कोई गलती हो चुकी, कोई मिस्टेक हो चुकी है दोस्तों, यह उनके लिए है जिनको अब तक, जब से उन्होंने पेंशन बनवाई है, जब से अब तक उनको एक भी पेंशन नहीं मिली है। यह उन पेंशन धारकों के लिए है। हो सकता है दोस्तों आपके फॉर्म को भरते वक्त कोई मिस्टेक हो गई हो, चाहे वह नेम की स्पेलिंग में हो या फिर एड्रेस में हो सकती है या फिर बैंक के आईएफएससी कोड में हो सकती है, एड्रेस में हो सकती है, आपकी मिस्टेक फॉर्म में कहीं भी हो सकती है। तो उसको आप अगर सही करवा लेते हैं तो आपकी पेंशन आपको मिल जाएगी। साथ ही अगर आपने अपने बैंक खाते की भी केवाईसी नहीं कराई है तो वह भी आप जल्द से जल्द करा लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों जब अकाउंट बंद हो जाता है, यानी कि अगर लाभार्थी बैंक खाते से लेन देन नहीं करते हैं तो बैंकों द्वारा खाते को बंद कर दिया जाता है और दोबारा से वह पेन जो खाता है तब शुरू किया जाता है जब केवाईसी कराई जाती है। और केवाईसी कराने के लिए आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए और आपका आधार कार्ड भी होना चाहिए। पैन कार्ड और आधार कार्ड के बिना आप केवाईसी को नहीं करा पाएंगे। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आपको जानकारी कैसे लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने वीडियो लाइक नहीं किया है तो वीडियो लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों, रुकी हुई पेंशन आपको सितंबर माह में कभी भी सरकार की तरफ से कभी भी मिल सकती है। वीडियो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा एंड चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करिएगा।